सीमा पार बैठे नशे के सौदागर पूरे punjab को नशे की गिरफ्त में डालने की पूरी पटकथा लिख चुके थे, जिसकी कल्पना भी नहीं की जा सके। उससे भी बड़ी हेरोइन की खेप भारत की सरहद के भीतर दाखिल हो चुकी थी। लेकिन कस्टम विभाग की मुस्तैदी की वजह से पाकिस्तान में बैठे नशे के आकाओं की साजिश धरी की धरी रह गई। कस्टम विभाग ने amritsar वाघा बॉर्डर के ज़रिए अफ़गानिस्तान से नमक की बोरियों में छिपाकर भेजी गई पूरे 532 किलो संदिग्ध हेरोइन और बावन किलो दूसरे नारकोटिक्स को जब्त कर कहानी पलट दी। अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में जब्त की गई हेरोइन की कीमत 2700 करोड़ रुपए बताई जा रही है। ये खेप आज तक देश में पकड़ी गई हेरोइन की तमाम खेपों में सबसे बड़ी है, लेकिन नशे की इस बड़ी साजिश को ध्वस्त करते हुए कस्टम विभाग ने दो व्यक्तियों को हिरासत में लिया है।
चौदह बैग, चौदह बोरा सैक्स में सस्पिशस आइटम्स मिला। आ, फिर हमने उसको एनडीपीएस हमारा किट होता है उससे उसको एग्जामिन किया तो ये heroin tested positive for heroin.
नमक की एक कंसाइनमेंट amritsar के एक व्यापारी ने मंगवाई थी। कस्टम विभाग ने बड़ी कामयाबी के बाद बताया कि एक पाकिस्तानी एक्सपोर्टर ने ग्लोबल विजन इम्पेक्स amritsar के एक इंपोर्टर के नाम 26 जून को नमक की एक गाड़ी अटारी की इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट भेजी थी। गाड़ी में नमक के करीब 600 बैग थे। इंपोर्ट का एजेंट 29 जून की सुबह इस कंसाइनमेंट को रिलीज करवाने इंटीग्रेटेड चेक पोस्ट पहुँचा, लेकिन चौकन्ने कस्टम अधिकारियों को संदेह हुआ और उन्होंने कुछ बोरियों की जाँच की तो उनके होश फाख्ता हो गए। विभाग के बड़े अधिकारियों को तत्काल इत्तला दी गई और उन्होंने मौके पर पहुंचकर जरूरी कार्रवाई की।
532 kilo heroin, suspected heroin of course, हमने पकड़ा है। ये रॉक सॉल्ट का कंसाइनमेंट था, पाकिस्तान से आया था और ये 26 तारीख को आया था कंसाइनमेंट। और इस केस में एक और लिंक आया था कश्मीर के एक आदमी है उसका, उसको भी कल हमने जम्मू कश्मीर पुलिस के हेल्प से आ, उसको पकड़ा है और अभी आगे क्वेश्चनिंग कर रहे हैं हम।
अब तक की जाँच में पता चला है कि amritsar के कनिष्क इंटरप्राइजेज के मालिक रुपिंदर सिंह ने यह नमक की खेप मंगवाई थी। कंसाइनमेंट में मिले कुल पांच संदिग्ध पैकेट्स में से 532 में हेरोइन पाई गई। बताया जा रहा है कि ये सीधे अफगानिस्तान से मंगवाई गई थी। बाकी के बावन पैकेट्स में दूसरे खतरनाक drugs होने की बात कही जा रही है। बड़ा सवाल यह है कि क्या सीमा पार से जितने भी कंसाइनमेंट आती हैं, क्या उन सब में इसी तरह नशे की खेप होती है? punjab के युवा नशे की चपेट में हैं, इससे किसी को इनकार नहीं हो सकता। नशा punjab में चुनावी मुद्दा भी बनता है, लेकिन इसके बाद भी इस सूबे में सीमा पार से आसानी से खतरनाक drugs पहुँच रहे हैं। Bureau report, Zee media.